Hello friends, welcome to Roshan Ki class YouTube channel. आप सभी का आज की इस RRB NTPC exam analysis की वीडियो में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ये छठवें फेज का जो लास्ट शिफ्ट का आपका जो एग्जाम हुआ है आठ अप्रैल दो हज़ार सेकेंड शिफ्ट का, छठे शिफ्ट का ये लास्ट लास्ट शिफ्ट का एग्जाम है छठे फेज का। अब सातवें फेज का अभी तक नोटिफिकेशन नहीं आया, लेकिन जैसे ही नोटिफिकेशन आता है मैं आप लोगों को वो न्यूज़ पहुँचा दूँगा। और रेगुलर बेसिस पे आप लोगों ने जो एनालिसिस की वीडियो देखी है उससे आप लोगों को हंड्रेड परसेंट लाभ मिलेगा। आप लोग चाहे जिस बच्चे से पूछ लीजिए, अगर आप रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे रिव्यू की वीडियो जो मेरी देखते हैं, एनालिसिस की वीडियो, तो उससे कम से कम आप लोगों का अगर चालीस क्वेश्चन आ रहा है तो उसमें से पाँच से छः क्वेश्चन आप लोगों का हंड्रेड परसेंट आना ही आना है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है आप लोगों को तो लाइक ज़रूर किया करिए दोस्तों। और अगर आप लोग आज का आठ अप्रैल का सेकंड शिफ्ट का एग्जाम दे के आए हैं तो इसके अलावा कौन सा क्वेश्चन पूछा गया और इस क्वेश्चन में अगर क्वेश्चन थोड़ा सा चेंज था तो वो भी बताइएगा, जिससे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, जिससे मैं यहाँ पे कोई बच्चे यहाँ पे वीडियो देखते हैं इसके बाद आने वाले शिफ्ट में सातवें फेज की तैयारी कर रहे हैं और वीडियो देखते हैं तो उनको पता चल सके कि यहाँ पे जो क्वेश्चन बताए जाते हैं वो हंड्रेड परसेंट जेन्युइन बताए जाते हैं और उनको इसके साथ एक्स्ट्रा क्वेश्चन भी देखने को मिले, जिससे आप लोग कमेंट जरूर करिएगा नीचे। उसको मैं पिन कर दूंगा, जो भी आप क्वेश्चन कमेंट करेंगे उसको मैं पिन कर दूंगा। वो कमेंट जैसे ही वीडियो खोलेंगे उसके नीचे सबसे पहला कमेंट वही दिखेगा। तो अगर रेगुलर बेसिस पे आप लोग सेवेंथ फेज की तैयारी करना चाहते हैं तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़ जाइए, नीचे सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए। और जल्दी ही मैं आरआरसी ग्रुप डी का भी यहाँ पे एग्जाम प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहा हूँ, उसके लिए भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब देखते हैं यहाँ पे आठ अप्रैल के सेकंड शिफ्ट में जो पूछा गया जीके जीएस और करंट अफेयर का क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन देख लीजिए, पूछा गया है किले मुबारक किस राज्य में स्थित है। तो किले मुबारक जो है वो एक प्रकार का किला है, ये आपका पंजाब राज्य में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के प्रथम विदेश मंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे। उन्होंने विदेश मंत्रालय अपने पास रखा था, तो विदेश मंत्री भी यही थे प्रथम भारत के, स्वतंत्र भारत के, और भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी पंडित जवाहरलाल नेहरू ही थे। तीसरा क्वेश्चन है, यूएनडीपी की स्थापना कब हुई? तो सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे यूएनडीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। यूएनडीपी का फुल फॉर्म है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। और यहाँ पे पूछा गया था आज का क्वेश्चन, यूएनडीपी की स्थापना कब हुई? तो यूएनडीपी की स्थापना हुई थी बाईस नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को। चौथा क्वेश्चन है, सेबी की स्थापना कब हुई? तो सेबी की यहाँ पे सेबी का भी पहले फुल फॉर्म दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। सेबी का फुल फॉर्म है securities and exchange board of India. इसकी स्थापना हुई थी, आपका आंसर है बारह अप्रैल उन्नीस सौ बानवे। तीस पांचवा क्वेश्चन है, जनरल डायर को किसने मारा? तो जनरल डायर को यहाँ पे जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुई थी उसमें जनरल डायर ही ने ही ये काम किया था, हत्याकांड कराया था, जिसकी वजह से ऊधम सिंह ने इनको जनरल डायर जी को मारा था, गोली मारी थी। छठवां क्वेश्चन है, भारतीय नागरिक सेवा के जनक किसको कहा जाता है? तो भारतीय नागरिक सेवा के जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को कहा जाता है। सातवां क्वेश्चन है, एम एस स्वामीनाथन किससे संबंधित हैं? तो एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति से संबंधित हैं।
आठवां क्वेश्चन देखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया था। बॉम्बे बैंक, मद्रास बैंक और कोलकाता बैंक का इसका विलय किस बैंक में हुआ था? तो बॉम्बे बैंक, मद्रास बैंक और कोलकाता बैंक का तीनों का विलय हुआ था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया में। बाद में ही यही चल के रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया बन गया था। State Bank of India, sorry, State Bank of India जो है, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो था पहले बैंक, बॉम्बे बैंक, मद्रास बैंक और कोलकाता बैंक का आपका जो आंसर होगा उसका आंसर है इंपीरियल बैंक, और बाद में ये इंपीरियल बैंक ही स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बन गया है। नौवां क्वेश्चन है, श्रीहरिकोटा कहाँ स्थित है? तो इससे आप लोग बताइएगा, अगर आज का एग्जाम दे के आए हैं तो आप बताइएगा कि श्रीहरिकोटा के बारे में पूछा गया था, या फिर कुछ बच्चों ने मुझे बताया कि यहाँ पे जो इसरो अपनी सेटेलाइट लॉन्च करता है श्रीहरिकोटा से, वो जैसे आंध्र प्रदेश में है तो वो और किस प्लेस से अपनी सेटेलाइट लॉन्च करता है। ठीक है, तो यहाँ पे श्रीहरिकोटा के बारे में मैं बता दूँ, श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। दसवां क्वेश्चन है, इक्तेदारी प्रथा किसने शुरू की? तो इक्तेदारी प्रथा जो थी वो शुरू की थी इल्तुतमिश ने। ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, देख लीजिए, बैरम खां के बेटे का नाम पूछा गया था। इस प्रकार से प्रश्न था, बैरम खां के बेटे का नाम बताइए जो अकबर के दरबार में स्थित था था। तो यहाँ पे बैरम खां के बेटे का नाम था अब्दुल रहीम खाने खाना। बारहवां क्वेश्चन है, एनएसडीएल का फुल फॉर्म पूछ, पूछ लिया था। फुल फॉर्म से काफ़ी क्वेश्चन आए थे, क्रांति से काफ़ी क्वेश्चन आए थे इस शिफ्ट में। तो एनएसडीएल का फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी लिमिटेड। यहाँ पे थोड़ा सा देख लीजिए, सिक्योरिटी नहीं होगा, सिक्योरिटीज होगा, national securities depository limited, NSDL का फुल फॉर्म। तेरह नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे तेरह नंबर का देख लीजिए क्वेश्चन था, सोने को कैसे शुद्ध करते हैं? तो सोने के में जो अशुद्धियाँ होती हैं उसको दूर करने के लिए यहाँ पे जो नाइट्रिक और हाइड्रोक्लोरिक एसिड होती है, नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के विलयन में अशुद्ध सोने को डाला जाता है, जिससे जो उसके ओर होते हैं, अशुद्धता होती है, वो दूर हो जाती है और शुद्ध सोना हमको मिल जाता है। नाइट्रिक एसिड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसका याद रखिएगा। चौदह नंबर का क्वेश्चन है, रजत क्रांति किससे संबंधित है? तो रजत क्रांति जो है वो अंडा उत्पादन और मुर्गी पालन से संबंधित है। अंडा उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए और मुर्गी पालन को बढ़ावा देने के लिए रजत क्रांति चलाई गई थी। पंद्रहवां क्वेश्चन है, श्वेत क्रांति के जनक पूछ लिया गया था यहाँ पे कि श्वेत क्रांति के जनक कौन है? तो श्वेत क्रांति के जनक हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और श्वेत क्रांति के बारे में पूछा जाए कि श्वेत क्रांति कब शुरू हुई थी, तो तेरह जनवरी उन्नीस सौ सत्तर को श्वेत क्रांति की शुरुआत की गई थी। सोलह नंबर का क्वेश्चन है, आईएसपी का फुल फॉर्म। यहाँ पे मैं आप लोगों से हर वीडियो में बोल, बोलता हूँ कि अगर आप कंप्यूटर की वीडियो पर देखते हैं तो कंप्यूटर से फुल फॉर्म की वीडियो जरूर देखिएगा। तीस मिनट की एक मेरे चैनल पे वीडियो है, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। पूरे जितने भी कंप्यूटर से रिलेटेड फुल फॉर्म है, एक सौ तीस से ज़्यादा मैं वहाँ पे फुल फॉर्म आप लोगों को दिखा चुका हूँ। तो उस वीडियो को तीस मिनट की वीडियो एक बार देख लीजिए, कम से कम आप लोगों का एक वीडियो देखने से एक दो नंबर हंड्रेड परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, इसका सबसे आसान फुल फॉर्म जो अगर होती है तो आईएसपी की फुल फॉर्म होती है, और कम से कम सात से आठ बार ये अभी तक के जितने भी शिफ्ट हुए हैं उसमें पूछा जा चुका है। आईएसपी का फुल फॉर्म है internet service provider. Last question, आज मेरे पास सत्रह क्वेश्चन आए हुए थे तो यहाँ पे सत्रह क्वेश्चन देखेंगे। अगर आप लोग आज का एग्जाम दे के आए हैं तो इसके अलावा जो भी क्वेश्चन आए हुए थे वो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिए, मैं उसको पिन जरूर करूँगा, जिससे कोई बच्चा देखता है मेरी वीडियो तो वो नीचे जाके कमेंट जरूर रीड किया करे, जिससे उसको इसके अलावा जो मेरी मैं क्वेश्चन दिखाता हूँ इसके अलावा भी क्वेश्चन देखने को मिल जाए। सत्रहवां क्वेश्चन है, हैदराबाद किस पठार के पास है? तो हैदराबाद जो है वो दक्कन के पठार के पास है और इसका आंसर हो जाएगा दक्कन का पठार। लेकिन अगर ये पूछ सकता है आने वाले शिफ्ट में कि हैदराबाद किस नदी के किनारे है, तो मूसी नदी के किनारे हैदराबाद बसा हुआ है। तो ये था आज की वीडियो में क्वेश्चन दोस्तों। आशा करता हूँ आप लोगों को क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और रेगुलर बेसिस पे RRB NTPC की जो एग्जाम एनालिसिस की वीडियो है वो देखना चाहते हैं तो मैं इसके लिए एक अलग प्लेलिस्ट बना रखा है, उसमें जाके आप देख सकते हैं। और आरआरसी ग्रुप डी का अगर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो Roshan Ki Class यूट्यूब चैनल से जुड़े जाइए। जुड़ने के लिए सिर्फ एक सिंपल सा काम करना है, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करना है, साथ ही साथ बेल आइकन दबा देना है, जिससे मैं आप लोगों के लिए कोई वीडियो यहाँ पे अपलोड करता हूँ, आरआरसी ग्रुप की डी की तैयारी शुरू करता हूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।